हाय दोस्तों, नमस्कार, मैं Himanshu Parashar। वीडियो को आज के इस question paper को बताने से पहले मैं आपको एक बात बता दूं। मैं क्यों बोलता हूं कि सिलेबस Cost Accounting का, या आप कोई भी सब्जेक्ट पढ़ रहे हो, कॉलेज में हो, तो उसका सिलेबस हमेशा सेम होता है, ठीक है ना। तो ये आ, आज जो है ये important questions हैं, ठीक है, Cost Accounting के, और ये एक नैनीताल यूनिवर्सिटी उत्तराखंड का question paper है, ठीक है ना। देखिए, आप सभी को पता है कि Himanshu Coaching Classes पर मैं Cost Accounting के और बाकी bcom के जितने भी सब्जेक्ट हैं उन सभी के important questions प्रोवाइड करता हूं, ठीक है। अब मैं आपको बताऊंगा, देखिए मैं तो मध्य प्रदेश से बिलोंग करता हूं, गुना से, है ना, पर ये जो, जो मेरे क्वेश्चंस हैं वो इस यूनिवर्सिटी में भी आए हैं, मतलब नैनीताल यूनिवर्सिटीज में भी आए हैं, जो important questions मैंने youtube पर डाले थे, ठीक है ना। चलिए अब मैं आपको दिखाता हूं, और ये अपडेटेड है 2023-24 का Cost Accounting का। मैं आपको एज इट इज क्वेश्चन बताऊंगा जो इस पेपर में से, ठीक है, जो मेरे important questions में मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुका था, है ना। आप सुनना, ये मैंने एक लड़की ने मेरे को भेजा था, मिताली नाम है उनका, उत्तराखंड से, तो उन्होंने ये मेरे को पीडीएफ भेजी थी, तो मैंने उसका प्रिंट आउट निकलवाया है, ठीक है। अब ये देखो, ये पहला क्वेश्चन आया था, मैं आपको पहले ये बता दूं कि पेपर दिखाऊंगा, पूरा दिखाऊंगा पेपर। ये Cost Accounting का पेपर है, 75 मार्क्स का आया था नैनीताल यूनिवर्सिटी में। कोई कुमाऊं यूनिवर्सिटी करके, आप कुमाऊं यूनिवर्सिटी डालोगे नैनीताल आ जाएगा पहले नंबर पे ही, है ना, गूगल पर। तो आपको any attempt any five questions, पांच क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, 6 मार्क का एक क्वेश्चन है, ठीक है। अब मैं बताता हूं मेरे कितने मार्क्स के क्वेश्चन फंसे। पहला क्वेश्चन है, what is cost accounting, how does it differ from financial accounting. मतलब एक तरीके से Cost Accounting के बारे में बताना है 6 नंबर में, और फाइनेंशियल अकाउंटिंग से कैसे डिफर है ये बताना है। एज इट इज क्वेश्चन आपको दिखाता हूं मैं, देखो जो मैंने दिया था, ये मैंने 2024 के लिए important questions बनाए हैं। याद है आपको, 20 रुपए की पीडीएफ दे रहा हूं मैं, है ना। तो what is cost accounting, as it is बता रहा हूं, एज इट इज मिला लो। What is cost accounting, what is cost accounting, in what essential respect does cost accounting differ from financial accounting? As it is question 6 number में आप आराम से लिख सकते थे। इवन जिस लड़की ने मेरे को भेजा है, मिताली ने, उसका खुद का कहना है कि पेपर बहुत अच्छा गया, है ना। तो ये एज इट इज क्वेश्चन था, मैं इस पर गोला बना रहा हूं। आगे बढ़े, व्हाट इज ओवर टाइम। देखो ओवर टाइम क्या होता है, आप सब भी जानते हो यार ओवर टाइम क्या होता है, है ना। जब हम कहीं किसी संस्था में काम कर रहे होते हैं, मान के चलिए हमारी नाइन टू सिक्स जॉब है, और जब हम छः के बाद भी अगर काम कर रहे हैं तो उसको ओवर टाइम बोलते हैं। ऐसा मैं कोई क्वेश्चन देख लेता हूं कि मैंने कोई दिया था या नहीं, पर आप ये ईजी लिख ईजी क्वेश्चन था, हर कोई लिख सकता था, पर मैं फिर भी देख लेता हूं एक बार कि मैंने दिया था या नहीं। तो ओवर टाइम वाला क्वेश्चन मैंने नहीं दिया था, पर आप लिख सकते थे, है ना, इजी था क्वेश्चन, आप लिख सकते थे। जो नहीं दिया वो उसको मैं नहीं बोलूंगा, यहां पर हाँ नहीं कर दूंगा, याद रखना, है ना। What do understand by overhead. अब ये ओवरहेड वाला क्वेश्चन मैं आपको दिखाता हूं, मैंने दिया था, ठीक है ना। देखो, जस्ट वेट, ओवरहेड, ओवरहेड कहां गया, हाँ, define overhead, explain the various methods of classification of overheads, ठीक है ना। तो आप 6 नंबर में इस क्वेश्चन को लिख सकते थे। ये भी क्वेश्चन एज इट इज आया था कुमाऊं यूनिवर्सिटी नैनीताल में, जो मेरे को इस लड़की ने सेंड किया है, मिताली जिनका नाम है, ठीक है, आ, ये ठीक है ना, एज इट इज आया था। यहां पर भी मैं गोला बनाता हूं, 5 करने थे आपको, 5, तो 2 तो आप, यदि आपने मेरे important questions वीडियो में देखे थे या पीडीएफ में लिए थे तो आप ये लिख सकते थे, ठीक है, इजी।
ड्रॉप एक फॉर्मेट बनाना है computation of machine hour rate. Machine hour rate पर मैंने कोई क्वेश्चन नहीं दिया था, मैं एक बार और चेक कर लेता हूं। तो जी हाँ, मशीन हावर रेट पे मैंने कोई क्वेश्चन नहीं दिया था। व्हाट इज कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट, इस पे मैंने क्वेश्चन दिया था, और व्हाट इज प्रोसेस कॉस्टिंग, इन दोनों को मैं दिखाता हूं आपको। ये दोनों मैंने दिए थे, तो ये एज इट इज आए हैं, एज इट इज मैं आपको दिखाता हूं ये दोनों क्वेश्चंस। देखिए ये है डिफाइन कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग, पहला क्वेश्चन एज इट इज, ठीक है, और प्रोसेस कॉस्टिंग आ गया। हाँ, what do you mean by process costing, as it is, as it is बता रहा हूं ये मैं आपको। अब यहां पे लिखा है ना what is are objective, features, general principles, ये भी आप लिख सकते थे क्योंकि आपको बेटा छह नंबर का लिखना है तो बड़ा लिखना पड़ा होगा ना। तो what is contract account, what is process costing, ये भी हमारा समेट हो गया। तो टोटल यहीं पर इसी पेज पर मैंने पांच क्वेश्चन कर दिए, यहीं पर आपके पूरे पांचों क्वेश्चन सॉल्व हो जाते। देखो आप टोटल तीस नंबर के क्वेश्चंस थे, आप पास ही हो जाओगे यदि आपने सिर्फ इतना ही करा होगा, सिर्फ शॉर्ट आंसर्स। तो समझ रहे हो आप, देखो पूरे क्वेश्चंस मिले आप अपन को, अपने पूरे क्वेश्चंस फंसे हैं। आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हैं। What do mean by normal wastage, तो ये नॉर्मल वेस्टेज तो मैंने नहीं बताया था, पर इजी था, आप लिख सकते थे। नॉर्मल वेस्टेज में आपको कुछ ऐसा आ, कुछ अलग नहीं लिखना है, है ना। और इफ द कॉस्ट अठारह हजार, यदि कॉस्ट अठारह हजार है, मतलब जो खर्चा है वो अठारह हजार है, और percentage of profit on cost, तो आपको जो प्रॉफिट हो रहा है वो कितना हो रहा है, वन अपॉइंट थ्री का, है ना। तो प्रॉफिट कैलकुलेट करना है, कितना आसान क्वेश्चन था, बेहद आसान क्वेश्चन था, आराम से आप कर सकते थे। मान के चलिए एक आध क्वेश्चन किसी ने अगर यहां से नहीं याद किया हो तो वो ये वाला क्वेश्चन तो बहुत आसान था जो कर सकते थे, ठीक है। अब हम बड़े क्वेश्चन पे चलते हैं, और ये एक क्वेश्चन पंद्रह नंबर का है, ठीक है ना, एक क्वेश्चन पंद्रह नंबर का है, याद रखना है ना। आप देखो, आप ये वाले आपने देख लिए ना, अब ये वाले देखो। तो हाँ, जैसे कि आपको पता है न्यूमेरिकल तो मैं देता नहीं हूं, तो ये न्यूमेरिकल था, आप एक बार चेक कर लीजिए, ये न्यूमेरिकल ही है वो जो मैंने आपको भी दिखाया था। स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप। मैं जो भी question paper की वीडियो बनाता हूं इनका कोई भी, कोई भी पीडीएफ अवेलेबल नहीं होता, और जो आप Himanshu Coaching Classes पर जो वीडियो देख रहे हैं वही ऑफिशियल होती है, बाकी आपको कहीं भी जो भी मिलती है वो ऑफिशियल नहीं है, उसकी मैं कोई जिम्मेदारी भी नहीं लेता, समझ गए। अब देखो ये एक थ्योरी का क्वेश्चन है, एज इट इज क्वेश्चन बताऊंगा जो मैंने दिया था, और ये पंद्रह नंबर में आया है नैनीताल में, है ना, कुमाऊं यूनिवर्सिटी में। देखिए characteristics of ideal system of cost accounting, है ना, आइडियल सिस्टम को ही good system, good cost costing system कहा जाता है। Is an invaluable aid to the management, define the chief points in the support of this point. तो यही लिखना था आपको, इसके आइडियल पॉइंट ही लिखने थे Cost Accounting में आपको, है ना। तो आप यदि इन, इन दोनों को मिलाकर भी लिखते या इन दोनों को मिलाकर लिखते तो आपका काम हो जाता। ये भी एज इट इज क्वेश्चन था, ठीक है, आपके एग्जाम में, है ना। हमको कुछ चीजें समझना होता है बस, कुछ चीजों को, है ना। देखो ये वाला भी हमारा फंसा, है ना। तो अभी तक हमारा पेपर कितने नंबर का फंस चुका है, 45 नंबर का हमारा पेपर अभी तक फंस चुका है। आ, ये न्यूमेरिकल क्वेश्चन है, तो न्यूमेरिकल तो मैंने दिया नहीं है, तो न्यूमेरिकल आप देख सकते हो, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। तो ये भी एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन था, following from the following information prepare statement of cost and calculate this. तो prime cost, factory cost, cost of production, और ये था हमारा पूरा question paper cost accounting का, ठीक है, जो कि कुमाऊं यूनिवर्सिटी नैनीताल का था, जो मेरे को एक हम, जो स्टूडेंट थी जिसने cost accounting के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लिए थे और बाकी सब्जेक्ट्स में जो हेल्प ली थी, तो उन्हीं का, उन्हीं के द्वारा ये भेजा गया था। तो ये it's all about the question paper. Thank you so much दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। आप भी question paper भेजिए, आप जिस भी यूनिवर्सिटी में हैं उस यूनिवर्सिटी के question paper भेजिए और मैं यहाँ उनको दिखाऊंगा और मैं अपने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और आपके question paper को मिला के दिखाऊंगा कि कितना नंबर के क्वेश्चन मेरे फंसते हैं एग्जाम्स में। Thank you so much.